भाई दो नजारे गरारा।
Hello friend welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है तथा आज के सेशन की अगर बात करें तो प्रैक्टिस सेट सेवन को हम करेंगे। इससे से पहले हम प्रैक्टिस सेट सिक्स तक कर चुके हैं। वो प्रैक्टिस सेटों की विद आंसर आपको telegram channel पर प्रोवाइड है। अगर आप में से किसी ने telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं उसी मोटिवेशन कोट के साथ जो आपको ऊर्जावान रखेगा तथा औरों से बेटर तथा अलग करने के लिए आपको प्रेरित करता रहेगा, क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं है। और आप तो हार नहीं सकते क्योंकि आप भारतीय हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक व्यक्ति, पशु, वस्तु या पदार्थ जिसमें संक्रमण मेजबान तक पहुँचता है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा संक्रमण का स्रोत, क्योंकि ये सब क्या है, संक्रमण के स्रोत हैं। जैसे कोविड टाइम में हो रहा है कि क्या है कि एक संक्रमित व्यक्ति कितनों को संक्रमित कर सकता है जितनों के वो संपर्क में आता है। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है का कार्बोलिक अम्ल का पान करने पर रोगी को निम्नलिखित में से क्या करना चाहिए? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वमन नहीं कराना चाहिए तथा चूने के पानी और अंडे की सफेदी मिलानी चाहिए। जो आपका कार्बोलिक अम्ल अगर इसका किसी ने खा लिया है तो उसको क्या ना कराए, उसको उल्टी ना कराए तथा उसे चूने के पानी और अंडे की सफ़ेद जर्दी देनी चाहिए, जिससे कि वो जो का, आपका कार्बोलिक पदार्थ खाए हैं वो उसे इफेक्ट ना कर सके। नेक्स्ट देखते हैं, अस्पताल और वृद्ध आश्रम जैसे सरकारी संस्थान खाद्य पदार्थ एवं वस्तु खरीदने हेतु आमतौर पर निम्न में से किस विधि का प्रयोग करते हैं? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि किस विधि को अपनाते हैं तो वो हमारी होती है औपचारिक विधि, क्योंकि बात किसकी है, अस्पतालों की तथा वृद्ध आश्रमों की। तो यहाँ पे क्या है, औपचारिक विधि को वो अपनाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, जिला ग्राहक विवाद सुधार आंदोलन मुआवजा सहित कितने रकम के लिए केस ले सकती है? तो आपके जो राइट आंसर रहता है वो हमारा है दस लाख तक। यदि एक आपका है प्रतिपगमन गुणांक ऋणात्मक होता है तो दूसरा प्रतिप प्रतिपगमन गुणांक होगा, तो जब पहला ऋणात्मक है तो दूसरा भी क्या होता है, उसमें ऋणात्मक गुणांक होता है। चलते निम्नलिखित अनुसंधान की कौन सी विधि सक्रिय जीवन अवधिकता को मापने पर ध्यान में मापने पर अध्ययन में सहायक है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो है दृष्टांत विश्लेषण। ये क्या है कि ये सहायक है।
ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। हरित क्रांति का विस्तृत प्रभाव किस पर अधिक पाया जाता है? तो जो हरित क्रांति है उसके विस्तृत प्रभाव की बात करें तो ये चावल और गेहूँ पर अधिक पाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, भारत का प्री स्कूल का अग्रणी कौन है? तो आपका है, आपका जो राइट आंसर रहेगा कि किसने इसकी पहल की, तो वो हमारा है गिज्जू भाई बधे बद, आपका है बधेका। गिज्जू भाई बधेका की बात करें तो इन्हें प्यार से मूछों वाली अम्मा बुलाते हैं, क्योंकि कई बार पूछा जा सकता है कि मूछों वाली अम्मा किससे संबंधित है, तो प्री स्कूल शिक्षा से रिलेटेड है तथा इसका नाम है गिज्जू भाई बधेका। नेक्स्ट चलते हैं। केंद्रीय प्रवृत्ति और विसर्जन के निम्नलिखित माप अनोवा में उपयोग किए जाते हैं। तो अगर अनोवा की बात करें तो अनोवा में कौन कौन से माप प्रयुक्त किए जाते हैं? तो ये होता है मध्य और विसंगति। ठीक है, अनोवा का मतलब है आपका एनालिसिस, अनोवा कुछ वेरिएंस करके है, एनालिसिस करता है। ये क्या करता है, ये दिखाता है कि कौन से चर यानी कौन सा जो वेरिएबल है उसके और उसके बीच में कितना इफेक्ट तथा कितना वो एक दूसरे को कोरिलेटेड हो रहे हैं। मिथाइल विषाक्तता के उपचार के लिए निम्नलिखित में से क्या प्रयुक्त किया जाता है? तो जो मिथाइल की बात करें तो इसमें एथाइल आपका है एथाइल अल्कोहल प्रयुक्त किया जाता है। शरीर के ऊतकों में तर, तरल के जमा होने को कहते हैं, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा इंडिमा कहते हैं। जब ये तरल पदार्थ जमा हो जाते हैं तो कौन सा रोग हो जाता है, वो हमारा इंडिमा कहते हैं। इंडिमा क्या है? सोडियम क्लोराइड की शरीर में जमा होने से शरीर के ऊतकों में पानी जमा हो जाता है, जिसे इंडिमा कहते हैं। इस अवस्था में पूरा शरीर क्या है, सूज जाता है। ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है। जख्म होने की स्थिति में रक्त जमने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाली प्लेट्स की प्रतिसंख्या या संख्या में होती है। तो आपके जो प्लेट्स किस संख्या में होती है, तो यहाँ पे आठ लाख से दस लाख तक एम एम होती है। एम एम तेईस। शरीर में हार्मोन्स के स्रोत हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है ना, आपका है नलिका विहीन ग्रंथियाँ। क्या है ये? हार्मोन्स के स्रोत हैं। हड्डियाँ, हृदय, अस्थि मज्जा हार्मोन के स्रोत। भोजन में उपस्थित रफेज यानी आपके रसा रेशेदार पदार्थ यानी फाइबर्स डॉट डॉट करने में सहायता करते हैं। तो जो फाइबर्स की अगर बात करें तो ये किसमें, तो आपका कुमाकुचन गति करने में सहायता करते हैं, यानी आंतों को ये साफ करते हैं।
क्रमाकुचन गति की बात करें तो ये क्या है? आंतों की सफ़ाई करते हैं। इसीलिए हम खाने में फाइबर्स की मात्रा रखते हैं। एक नवजात द्वारा आसानी से पा, पाचित होने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा लैक्टोज। आसानी से पचने वाला क्या है? ये मुख्य कार्बोहाइड्रेट पदार्थ है ये। ये लैक्टोज किसमें पाया जाता है? तो ये दूध में पाया जाता है। एक ऐसा विशेष प्रकार का श्वसन जिसमें वक्ष की गतियाँ बहुत अधिक बढ़ जाती हैं तो आपका जो राइट आंसर रहता है आपका प्रशोधित श्वसन। मांसपेशियों में थकावट किसके अत्यधिक निर्माण से होती है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा लैक्टिक अम्ल के निर्माण से होती है। तो क्या लैक्टिक अम्ल की क्या हो मात्रा बढ़ जाती है, यानी इसके निर्माण से क्या होता है? मांसपेशियों में थकान महसूस होती है। नेक्स्ट चलते हैं। ये पीडीएफ आपको विद आंसर telegram channel पर मिल जाएगी। प्राणी के शरीर में विभिन्न अंगों को बांधे रहने का कार्य कार्य रूप है तो किसका ये कार्य है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा संयोजी कोशिकाओं का ये कार्य है। अनुवांशिक गुण एवं वातावरण के सभी स्तरों के बीच आदान प्रदान के फलस्वरूप स्वरूप हुए विकास को कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है आपका एपिजेनिस कहते हैं। ठीक है, जे, जे से क्या बन गया आपका जो अनुवांशिकता को क्या है? आपका है प्रमाणन अधिकारी द्वारा प्रमाणित किसी व्यक्ति की 40 प्रतिशत से अधिक उल्लेखित अशक्तता को कहा जाता है। तो यानी वो कैसा है? अशक्त है, यानी वो विशिष्ट चाइल्ड है, तो उसको क्या कहा जाएगा जब वो चालीस प्रतिशत से अधिक है? तो ऐसी अशक्तता क्या है? आपका है बेशुमार का अक्षमता वाला व्यक्ति। एक क्षेत्र से दूसरे में एक व्यक्तिगत गुण अथवा सुविज्ञता को सामान्य रूप देने की प्रवृत्ति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारी परिवेश प्रभाव से संबंधित है। समझदारी और तर्क शक्ति बच्चों में कब विकसित होती है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा औपचारिक परिचालन की अवस्था में, क्योंकि उसमें समझ और तर्कदारी बुद्धि।
जब वो अपनी फॉर्मल एजुकेशन में, फॉर्मल एज में होता है तब विकसित होती है। मूलभूत आवाज़ें जो किसी भी भाषा को बनाती हैं का अध्ययन कहलाता है। तो आपका जो राइट आंसर है वह हमारा है फोनोलॉजी, यानी ध्वनि विज्ञान कहलाता है। ये काफी इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। फेनोलॉजी क्या है? ध्वनि विज्ञान वो कहलाता है। नेक्स्ट चलते हैं। वाटसन के अनुसार शिशुओं में प्रमुख रूप से पाए जाने वाले संवेग हैं। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा उपयुक्त सभी, क्योंकि क्रोध भी होता है, भय भी होता है और प्रेम भी होता है। अन अनिच्छित व्यवहारों को समाप्त करने के लिए सम्मिलित अनुबंधन और प्रतिरूपण की प्रक्रिया को का होना निम्नलिखित में कहला निम्नलिखित में से कहलाता है। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा व्यवहार परिवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट चलते हैं। विशिष्ट उम्र में कौशल और बर्ताव का पैटर्न जो हम अपेक्षा करते हैं उसे कहते हैं डॉट डॉट कार्य। तो आपका राइट आंसर जो रहेगा वो हमारा रहेगा विकासात्मक कार्य कहते हैं। किस वर्ष पल्स पोलियो आपका इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम लागू किया गया था? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा रहेगा यहाँ पे आपका उन्नीस सौ पचानवे में। यहाँ पे ये क्वेश्चन है कि आपका भारत पोलियो मुक्त कब हुआ था, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँगे, क्योंकि अब भारत क्या है, पोलियो मुक्त हो चुका है पूरी तरह से। एक शिशु को स्तन मोचन भोज्य पदार्थ देने की शुरुआत करने की सही आयु है, यानी आपका फीडिंग जो है माँ का दूध छुड़ाने के बाद उसे खाना खिलाने की सही आयु है, यानी खाने पिलाने की, तो वह छः महीने बाद, छः महीना। माँ बा माँ बाप का बच्चों के पालन करने के अतिरिक्त में अभिभावकों के नियंत्रण दिखाने का तरीका है। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है प्राधिकार पूर्ण प्रणाली। जिसका एक चार्ट है पूरा, तो उसमें दिखाएँगे कि देखिए ये कैसी है। तो यहाँ पे इसी तरह एग्जाम्पल होता है और इनमें से पूछा जाता है। नेक्स्ट चलते अपरिपक्व शिशु वे कहलाते हैं जिनका वजन इनमें से कम होता है, तो वो अपरिपक्व होगा जिसका वजन दो केजी से भी कम होगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्त्री प्रजनन अंगों में नहीं आता है? तो आपका जो राइट आंसर है कि कौन सा स्त्री प्रजनन अंग नहीं है, तो वो हमारा प्रोजेस्ट्रॉन क्या है, स्त्री प्रजनन अंग नहीं है।
गर्भ में मानसिक दुर्बलता किस कारण नहीं हो सकती है? तो आपका जो राइट आंसर है किस कारण नहीं हो सकती है, तो आ, आपका जो आ, इस क्वेश्चन का जो आयोग ने रखा था वो रखा था दुर्घटना के कारण नहीं हो सकती है। जबकि कभी-कभी क्या होता है कि मानसिक दुर्बलता दुर्घटना के कारण भी हो जाती है, ब्रेन हेमरेज होना या फिर आपका किसी ऐसी असाध्य बीमारी से ग्रसित होने पर भी हो जाती है। निम्नलिखित तो आपका है वक्तव्यों में से कौन सा नियमित वक्तव्य का उदाहरण है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा कि जब कोई महिला गर्भावस्था के प्रथम त्रैमासिक में रुबेला से प्रभावित होती है तब वह बहरे व अंधे बच्चे को जन्म दे सकती है। तो रुबेला अगर बीमारी से माता ग्रसित है तो वो क्या करेगी, बहरे व अंधे बच्चे को जन्म देगी अगर उसकी अभी अभी भ्रूण अवस्था भी चालू नहीं हुई तो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गर्भावस्था के दौरान कौन सा हार्मोन जीआईटी के आमाशय में पेशियों की कार्यशीलता को कम करता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा एस्ट्रोजेन क्या करता है, पेशियों की कार्यशीलता को कम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गर्भावस्था के दौरान कौन सा हार्मोन जीआईटी के आमाशय की पेशियों की कार्यशीलता को कम करता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा एस्ट्रोजन। ये क्या करता है, गतिशीलता को कम करता है। नेक्स्ट चलते हैं। बाल मृत्यु की समस्या के समाधान का उचित साधन है, तो आपका जो राइट आंसर है वो है शिक्षा, क्योंकि जनरली 95% कोई भी प्रॉब्लम हो उसका अगर उचित समाधान है तो वह है शिक्षा, क्योंकि उसी के द्वारा उसमें परिवर्तन या उसे समझा या उसे खत्म किया जा सकता है। नेक्स्ट चलते हैं, एरिक्सन द्वारा दी गई ट्रस्ट बनाम मिसट्रस्ट यानी ईमानदारी बनाम अईमानदारी विकास अवस्था फ्रायड द्वारा दी गई निम्नलिखित किस अवस्था से सबसे अधिक मेल खाती है? तो फ्रायड ने कौन सी अवस्था दी है? तो वो हमारी दी है मुख्य अवस्था। ये एरिक्सन की ट्रस्ट बनाम मिसट्रस्ट से मेल खाती है। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के निम्नलिखित चरण हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा संज्ञानात्मक विकास का निम्न चरण कौन सा है? तो वो हमारा संवेदी प्रेरक अवस्था, जिसे सेंसरी मोटर अवस्था स्टेज बोलते हैं, सेंसरी मोटर स्टेज।
इसने चार स्टेजें दी हैं। अगर इसकी बात की जाए तो हमारी जो सबसे लास्ट स्टेज है उसे फॉर्मल आपका फॉर्मल स्टेज कहते हैं, यानी औपचारिक अवस्था। आचरण प्रक्रिया शास्त्रीय अनुकूलन का पहचान तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है पावलव की है। ये किसने दिया है? तो ये दिया है पावलव ने। मानव जीवन की किस अवस्था में मानसिक विकास की प्रक्रिया में तीव्र और बहुपक्षीय परिवर्तन होते हैं? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है किशोरावस्था में। बहुपक्षीय और तीव्र क्या होते हैं यहाँ पर? परिवर्तन होते हैं। मानव विकास की प्रक्रिया का मूलभूत संप्रत्यय है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है उपयुक्त सभी। विकास का अर्थ एवं परिभाषा, विकास की विशेषता, विकास एवं अभिवृद्धि में अंतर। नवजात शिशु में कौन सी इंद्रिय सबसे कम विकसित होती है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है सूंघना। ये सबसे कम विकसित होती है। अनुवांशिक पदार्थ में परिवर्तन डॉट डॉट में परिणत होता है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है कोशिका यानी सेल्स में परिवर्तन। किसके अनुसार नैतिक विकास दो चरणों में होता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है प्याजे के अनुसार नैतिक विकास दो चरणों में होता है। चलते हैं। बा, बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वता तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। यह किसने कहा है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा जेम्स ड्रेवर ने कहा है। आंकड़ों का समूह और वैज्ञानिक मूल्यांकन की प्रक्रिया क्रमबद्ध और निष्पक्ष को कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है औपचारिक मूल्यांकन, जिसमें क्या होती है? क्रमबद्ध और निष्पक्ष को कहते हैं, वो हमारी है औपचारिक मूल्यांकन। भारत का कौन सा राज्य प्राथमिक शिक्षा पर सर्वाधिक धन खर्च करता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है केरल। केरल राज्य क्या करता है? प्राथमिक शिक्षा पर सर्वाधिक खर्च करता है। भारत में प्रौढ़ शिक्षा के निम्नलिखित कार्यक्रमों के स्थापना वर्ष को कालक्रम के क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी जिस जिससे जिस जैसे उनकी स्थापना हुई है उस अकॉर्डिंग उन्हें कालक्रम में रखना है।
तो यहाँ पे सबसे पहले किसकी, यहाँ पे क्या है कि जो कूट दे रखी है वही बिल्कुल सही है, यानी आपका राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम यानी एन ए ई पी, फिर है राष्ट्रीय साक्षरता मिशन यानी एल एन एम, फिर है संपूर्ण साक्षरता अभियान यानी टी एल सी, यानी आपका एन एल एम क्या हुआ था, कम सक्सेस हुआ, तब संपूर्ण साक्षरता अभियान आया यानी टी एल एम सी आया, फिर टी एल एम सी के बाद आया विस्तार यानी सशक्त शिक्षा। तो आपका जो ये क्रम दे रखा है ये बिल्कुल सही है, तो आपका जो राइट आंसर रह जाएगा वो रह जाएगा डी। एक राष्ट्रीय संस्था जो सामाजिक एवं अन्य अपंग बालकों के लिए कार्यरत है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पे आपका है सी एस डब्ल्यू बी। आपका है आई सी डी एस में जाने वाले विद्यालय में प्रवेश लेने से पूर्व बाल वाले छात्र छात्राओं को दिया जाने वाला संपूरक पोषण आहार में क्या होना चाहिए? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा 300 कैलोरी तथा 10 ग्राम प्रोटीन। ग्रामीण विकास और नियोजन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाला आपका पायलट प्रोजेक्ट था, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा इटावा प्रोजेक्ट। इसको पायलट प्रोजेक्ट के नाम से यानी इटावा प्रोजेक्ट के नाम से जानते हैं। यह योजना एक अमेरिकी आपका आर्किटेक्ट आर्की आपका है आर्किटेक्ट अल्बर्ट मेयर द्वारा कब शुरू की गई थी? याद रखिएगा वो हमारी नाइनटीन फोर्टी एट में। भारत कब स्वतंत्र हुआ? नाइनटीन फोर्टी सेवन। ठीक है, तो एक साल बाद, जिसका उद्देश्य क्या था? उत्पादन में सुधार, सामाजिक सुधार और शिक्षा प्रदान कर करना, आत्मविश्वास और सहयोग था। इसमें कितने गाँव को सम्मिलित किया गया था? तो चौसठ गाँव को सम्मिलित किया गया था। जिस पत्र की प्रतिलिपियां बनाई जा सके और समान सूचना कई व्यक्तियों तक पहुंचाई जा सके उसे कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर है वो कहते हैं आपका सर्कुलर पर पत्र। आपका लिंगस मॉडल में संचार का छठा तत्व है, तो आपका जो राइट आंसर है संचार का छठा तत्व क्या है? प्रतिक्रिया है। आपका जो श्रोता है वो कौन सा तत्व है? पांचवा। आपका जो संदेश है वो कौन सा है? दूसरा। आपका जो क्या है यहाँ पे संचारक है, ये कुछ नहीं है। पहला आपका प्रेषक होता है, कम्युनि आपका है कम्युनिकेटर, दूसरा संदेश होता है, ये रहा दूसरा वाला जिसको आपका मैसेज मैसेज कहेंगे। तीसरा माध्यम होता है जिसको हम चैनल कहते हैं। चौथा आपका व्यवहार होता है यानी आपका ट्रीटमेंट होता है। पांचवा आपका श्रोता यानी ऑडियंस होती है जो आपको सुन रही है। और छठवां होता है प्रतिक्रिया यानी जो सुनना है वो कितना आपको रिस, रिस्पॉन्स दे रहे हैं।
अगर ये पीडीएफ की बात करें तो वो telegram channel पर आपको मिल जाएगी। एक सुयोजित विस्तरीकरण आपका है विस्तृतीकरण शिक्षण पद्धति के अनुक्रम का चयन करें तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा अभिरुचि, इच्छा, दृढ़ विश्वास, कर्म और संतोष। ये सभी क्या है आपके विस्तृतीकरण संदेश भेजने वाले और प्राप्त करने वाले के बीच की कड़ी को कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि क्या कहते हैं तो वो हमारा है माध्यम कहते हैं। प्रतिपुष्टि आपका क्या है यहाँ पे? प्रतिपुष्टि की जगह आ जाता है रिस्पॉन्स, तो आपका हो जाता है ये सिक्स ऑप्शन। नेक्स्ट चलते हैं। बालकों के लिए गृह विज्ञान शिक्षा का प्रारंभ करना चाहिए, तो आपका जो राइट आंसर है कब करना चाहिए गृह विज्ञान शिक्षा का, तो यहाँ पर कब करना चाहिए गृह विज्ञान का, तो वह प्राथमिक स्तर से। प्रसार शिक्षा शब्द का सर्वप्रथम किस देश में प्रयोग हुआ है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है यूके में इसका प्रयोग हुआ है। फूलों की व्यवस्था का उद्देश्य चारों ओर खुशी, जीवन और सौंदर्य भरना है, यह किसने कहा है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है ए एच रट ने कहा है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा है आपका है डिजाइन में लय नहीं प्राप्त किया जा सकता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा वैषम्य के द्वारा लय प्राप्त नहीं किया जा सकता है। कला का सिद्धांत जो एकता का अभाव उत्पन्न करता है, है तो आपका जो राइट आंसर है कि कला का सिद्धांत जो एकता का अभाव उत्पन्न करता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है एक रूपता, एकता का भाव एक रूपता। ठीक है, आज हम क्या करेंगे, टॉप सिक्सटीन क्वेश्चनों को देखेंगे। इस वाली वीडियो को हम दो पार्टों में रखेंगे क्योंकि ये वीडियो इतना लंबा खिंच नहीं, मतलब कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। भवन की विभिन्न इकाइयाँ का शून्य वायु दिशा, वर्षा एवं इलाके के तल रूप के आधार पर स्थानांतरण कह, करना कहलाता है। तो यानी जैसी हमारे घर में आयु वायु आ सके, सही दिशा हो, तो वो कहलाता है अभिमुखीकरण। आपका जो राइट आंसर है वो ए है। हमने क्या करा है कि आपका जो Practice Set 7 था उसके साठ क्वेश्चनों को आज देख लिया है। अगले नेक्स्ट वीडियो में हम उन्हीं साठ जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको लेकर आएंगे Practice Set 7 के। तो अब तक जिसने भी इस चैनल को क्या कराना हो, अब टेलीग्राम ना ज्वाइन किया हो तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, तब तक चैनल को क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कुछ दिनों में क्या है कि इसका जिन टॉपिकों से क्वेश्चन बनते हैं वो टॉपिक वाइज आपके सामने रिवीजन के तौर पर कराए जाएँगे, जहाँ से क्वेश्चन हर बार बनते ही बनते हैं उस टाइप से। तो आज के लिए बस इतना ही, अगले सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।